हे दोस्तों, तो कमेंट सेक्शन में एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि Disha Vakani शो में वापसी करेंगी या नहीं दया के रोल में। अब दोस्तों इस बात के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि 2024 में दया के कैरेक्टर की वापसी हो जाएगी, लेकिन दोस्तों सवाल ये उठता है क्या Disha Vakani दया के रोल में वापसी आएंगी? अब दोस्तों यहाँ पर पहले तो डाउट आ रहा था कि Disha Vakani शायद आ सकते हैं, शायद नहीं आ सकती, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ना Disha Vakani के आने के चांसेस ऑलमोस्ट जीरो हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि दोस्तों सोचो, तारक मेहता का उल्टा चश्मा में जब उन्होंने शो को क्विट किया था तब शो की कुछ भी कंप्लेन नहीं आई थी आज तक। पूरा शो पॉजिटिव लाइमलाइट में रहता था कि जैसे सारे एक्टर्स जो हैं वो फैमिली बनकर रहते हैं। लेकिन दोस्तों अभी रिसेंट टाइम में ही, रिसेंट कुछ सालों में ही काफी सारे एक्टर्स जो हैं बाहर आए जो कह रहे हैं कि वर्क एनवायरनमेंट बिल्कुल अच्छा नहीं है वहां पर, और इतनी सारी नेगेटिव चीजें हुई शो के साथ। ऐसे में दोस्तों जब 2017 में ऑल टाइम बेस्ट पर चल रहा था टीआरपी के मामले में हो या फिर शो पॉजिटिविटी के मामले में हो, लेकिन दोस्तों अब आप देखते हो कि इतनी सारी नेगेटिविटी हो चुकी है। तो आप खुद सोचो कि जब इतनी पॉजिटिविटी चल रही थी शो की 2017 में, 2018 में, तब उन्होंने शो में वापसी नहीं करी, तो अब तो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है कि वो इस शो में वापसी करेंगी। तो हाँ गाइस, यहाँ पर अगर दया की वापसी होती है 2024 में तो वो डेफिनेटली कोई नई एक्ट्रेस ही होंगी, और यहाँ पर Disha Vakani के ऑलमोस्ट 0% चांसेस हैं। बाकी दोस्तों इसके बारे में आपको क्या लगता है कमेंट में जरूर बताना, और वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर कर देना। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।